Hello guys, welcome to my channel Ankush fitness. तो आज मेरा वर्कआउट है चेस्ट का और आज हमने किया चेस्ट का वर्कआउट, जो कि आपको पूरा चीज़ को शेयर करेंगे। तो चलते अपना फर्स्ट सेट वार्म अप करेंगे और अपना ये रहा वार्म अप का सेट। तो अच्छे फील के साथ इस चीज़ को किया हैवी वेट के साथ। उसके बाद मैंने लिया इंक्लाइन बेंच, जो कि अपना क्लोज ग्रिप के साथ लिया और इससे हमारा दो पार्ट ट्रेन होगा, अपर इंक्लाइन चेस्ट और ट्राइसेप। अगर इस चीज़ को आप वर्कआउट में ऐड करते हो तो आपका दो मसल को रिकवर कर सकता है और इसको जितना मतलब कि कॉन्ट्रेशन और फील के साथ करोगे उतना ही आपका चेस्ट और ट्राइसेप इम्प्रूव होगा। तो आप अपना वर्कआउट में इस चीज़ को ऐड कर सकते हो और देख सकते हो कितना। उसके बाद मैंने लिया फ्लैट बेंच। तो आप देख सकते हैं किस पोजीशन में किस एंगल में इस चीज़ को पकड़ना होता है। तो अगर आप इस चीज़ को वाइड और जितना वाइड पकड़ोगे उतना ही पोजीशन इसका आएगा। तो हमने थोड़ा क्लोज ग्रिप पकड़ा क्योंकि हमारा ट्राइसेप भी इस चीज़ को ट्रेन करेगा। तो आप जितना इस चीज़ को स्लो के साथ करोगे उतना ही आपका मसल पे फोकस रहेगा और इस चीज़ को इम्प्रूव कर सकता है फ्लैट जो चेस्ट है, मिडिल चेस्ट को। तो आप इस चीज़ को अपने वर्कआउट में भी ऐड अच्छे तरीके से करेंगे। और उसके बाद फिर मैंने मारा डिक्लाइन बेंच, जो कि इसका पोजीशन आप देख सकते हो। मैंने इसे हर एक पोजीशन के साथ इस चीज़ को किया है क्योंकि थोड़ा सा आप लोग भी इस चीज़ को, अगर आपको चेस्ट इंप्रूव करना है इस पोजीशन में तो आप इसी मतलब ये वर्कआउट ऐड कर सकते हो। तो आप देख सकते हो ग्रिप अपना किस पोजीशन से बनाना है और आराम आराम से इसको चीज़ को लेना है। फिर मैंने लिया इंक्लाइन डंबल प्रेस, जो कि 25 के डंबल था। तो आप अपने हिसाब से इस चीज़ को ऐड कर सकते हो, डंबल आप किस पोजीशन से उठा सकते हो। उसके बाद मैंने इस चीज़ को फील के साथ इस चीज़ को लेना, जो कि हमारा मसल को कॉन्ट्रेशन बना सके और अच्छे से इस चीज़ को रिकवर कर सके। तो आप देख सकते हो जितना अगर आप इस चीज़ को फील से लोगे उतना ही इम्प्रूव होगा। उसके बाद मैंने लिया फ्लैट बेंच। तो फ्लैट बेंच में देखना इस चीज़ को भी मैंने अच्छे से ट्रेन किया है क्योंकि आज जो वर्कआउट था बहुत ही हैवी पोजीशन से हुआ है। तो आप आराम आराम से इस चीज़ को इंक्रीज कर सकते हैं। फिर मैंने चेस्ट का एक नया वर्कआउट ऐड किया, जो कि अच्छा इस चीज़ में पंपिंग आ रहा था इस बॉडी में, तो इस पोजीशन में मैंने किया था। तो आप इस चीज़ को अगर करना चाहो तो इस चीज़ को ऐड कर सकते हो। फिर मैंने ये वर्कआउट स्टार्ट किया जो कि हमारा केबल के साथ था। तो इसको हमने पहले अपना पोजीशन बनाया और पोजीशन बनाने के बाद इस चीज़ को आराम आराम से जिस चीज़ को पुश करते हैं ना, जितना आप कंफर्टेबल का आराम से पुश करोगे इस चीज़ को उतना आपको चेस्ट पे फोकस रहेगा। तो आप देख सकते हो कि इस पोजीशन से अगर करोगे आप तो अच्छा चेस्ट इंप्रूव कर सकते हो।
फिर मैंने अपना मिडिल पोजीशन बनाया और मिडिल चेस्ट के लिए तो इस चीज़ को पोजीशन अपना बना के इस चीज़ को भी आराम से अपना पोजीशन बना के कंफर्टेबल के साथ इस चीज़ को भी किया और आप देख सकते हो। और ये मेरा चेस्ट का लास्ट वर्कआउट है। तो हमने अपना पोजीशन इस चीज़ को बनाया और इस चीज़ को पूरा फील के साथ किया, जो कि मेरा इंक्लाइन अपर चेस्ट के लिए बहुत ही अच्छा इंप्रूव कर सकता है इस चीज़ को। तो इस चीज़ को मैंने किया अपने फील के साथ और ये मेरा मतलब इस चीज़ को करने के बाद मैंने वर्कआउट कर दिया समाप्त। और ये मेरा रहा चेस्ट का कंडीशन। तो आप देख सकते हो अगर ऐसा इस चीज़ को इम्प्रूव करना चाहते हो तो ये सब वर्क अपने चेस्ट के वर्कआउट में ऐड कर लो, अगर आप इस पोजीशन में अगर आप चेस्ट इम्प्रूव करना चाहते हो तो। Thank you watching my video.